नमस्कार दोस्तों, मैं अपने टेरेस गार्डन में हूँ, जैसा आप देख रहे हैं, जो हमने सीड्स ग्रो किए थे, उसके छोटे छोटे बेबी प्लांट निकल आए हैं। आज मैं आपको जानकारी देने जा रही हूँ कि बेबी प्लांट जो हमारे आ गए हैं छोटे छोटे इनकी केयर कैसे की जाए। ये देखिए कितने सारे टमाटर के हैं। और इधर भी जो हमने ये ग्रो किए थे, इसमें ये भी निकल आए हैं। गिलकी, लौकी, ककड़ी। तो इस समय हमको ज़रूरत रहती है फ्रेंड्स इसकी केयर करने की। जैसे हम अपने बच्चों की केयर करते हैं, जब बेबी हमारा छोटा सा रहता है तो हम उसका कितना ध्यान रखते हैं कि कहीं वो गिर ना पड़े, कहीं उसको चोट ना लगे। तो इसी तरह हमें ये बेबी प्लांट की भी केयर की ज़रूरत है कि कहीं ये गिर ना पड़े, कहीं इनकी शाखा टूट ना जाए, इनकी जो ब्रांच है उसमें कहीं कट ना लग जाए, कहीं ये मुड़ ना जाए। तो इनका भी ध्यान रखना पड़ता है कि कहीं ये सूख ना जाए। अगर हम इन्हें ज़्यादा तेज़ धूप में रखेंगे तो ये सूख सकते हैं, इनमें पानी की कमी होगी तो ये सूख सकते हैं। तो इन्हें ज़रूरत है इस समय ध्यान देने की। तो इन्हें आप जब भी रखें बेबी प्लांट को तो छाया में रखें, और जब तक कि ये पाँच इंच तक नहीं हो जाए, पाँच छः इंच तक के, जब तक इन्हें हम ट्रांसप्लांट नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हम अभी इन्हें ट्रांसप्लांट कर देंगे तो ये मर सकते हैं, क्योंकि अभी इनमें इतनी सहन शक्ति नहीं है कि ये अपने आप को संभाल सके। इसलिए जब ये पाँच छः इंच के हो जाएंगे, जब इन्हें ट्रांसप्लांट करेंगे, जो मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी। आप मेरा वीडियो देखते रहिए। पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आप सब्सक्राइब करेंगे तो आप मेरे नेक्स्ट वीडियो जो है वो देख पाएंगे। देखिए कितना ब्यूटीफुल प्लांट है, बहुत ही सुंदर है। देखिए चींटी इस पे घूम रही है, इन्हें भी घूमने की जगह मिल गई है। तो फ्रेंड काफ़ी अच्छे से ये हो गए हैं। अभी हमें थोड़ा वेट और करना है, थोड़े और बड़े हो जाएंगे, फिर इन्हें हम ट्रांसप्लांट करेंगे। तो कैसे इनको ट्रांसप्लांट करेंगे मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी। जब तक के लिए आप देखते रहिए मेरा ये वीडियो। जय श्री कृष्णा।